नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा रचित बड़े भाई साहब कहानी के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए देखते हैं। देखिए, कहानी मैं पहले करवा चुकी हूँ। कहानी के प्रश्नों में जो तात्विक समीक्षा का प्रश्न है वो भी करवा चुकी हूँ। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप वहाँ से कर सकते हैं। आज हम इसके अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास प्रश्न है वो क्या है कि कथा नायक की रुचि किन कार्यों में थी। कथा का जो नायक है वो कौन है यहाँ पर? मुंशी प्रेमचंद या स्वयं लेखक हैं। अब उनकी रुचि किन कार्यों में थी? कथा नायक की रुचि खेलकूद में, कंकरियां उछालने में, गप्पेबाजी करने में, कागज की तितलियां बनाने में, उड़ना उड़ाने, उछल कूद करने, चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूदने, फाटक पर सवार होकर उसे मोटर कार बनाकर मस्ती करने में थी। क्यों? क्योंकि उनका मन पढ़ाई में नहीं लगता था। तो कथा का नायक कौन है? जो कथा लेखक हैं स्वयं मुंशी प्रेमचंद हैं। उन्होंने अपने बारे में, अपने बचपन के बारे में बताया है कि उनकी रुचि खेलने कूदने में ज़्यादा थी और पढ़ाई में उनका मन कम लगता था। तो इस तरह से आप इसका आंसर या उत्तर देंगे। दूसरा हमारा प्रश्न है, बड़े भाई साहब छोटे भाई से उम्र में कितने बड़े थे और वो कौन सी कक्षा में पढ़ते थे? देखिए, बड़े भाई साहब छोटे भाई से उम्र में पाँच साल बड़े थे, ध्यान रखना है आपको, परंतु केवल तीन कक्षा आगे थे। लेखक पांचवीं कक्षा में और बड़े भाई साहब नवीं कक्षा में थे। यानी दोनों की उम्र में तो पाँच साल का अंतर था, लेकिन कक्षा की दृष्टिकोण से अगर देखें तो केवल तीन ही साल का अंतर है। बड़े भाई छोटे भाई से हर समय पहला सवाल क्या पूछते थे? देखिए, बड़े भाई छोटे भाई से जब भी वो उनसे मिलते या आमना सामना होता तो वो यही बात पूछते थे, यानी जब भी वो बाहर से आता तो क्या पूछते? एक ही सवाल कि अब तक कहाँ थे। यही सवाल बार बार इस कहानी में दोहराया गया है बड़े भाई के द्वारा। दूसरी बार पास होने पर छोटे भाई के व्यवहार में क्या परिवर्तन आया? छोटे भाई के व्यवहार के बारे में हमें बताना है। दूसरी बार जब वो पास हो गए, देखिए, एक तो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, सारा दिन मस्ती और शरारतें करना, और ऊपर से वो अव्वल दर्जे से कक्षा में पास भी हो रहे हैं, तो उसी का प्रभाव यहाँ पर है। देखिए, छोटे भाई के दूसरी बार पास होने तथा बड़े भाई के दूसरी बार पास न होने पर, क्योंकि जो बड़े भाई थे वो दूसरी बार भी फेल हो गए थे, बड़े भाई ने छोटे भाई को डांटना कम कर दिया और सहिष्णुता का रवैया अपना लिया।
जिससे छोटा भाई आज़ाद हो गया, यानी खुद को आज़ाद अनुभव करने लगा और उसका प्रभाव क्या पड़ा? वो और ज़्यादा पतंगबाजी और मौज मस्ती में समय बिताने लगा। यानी छोटे भाई के व्यवहार में परिवर्तन क्या आया कि बड़े भाई के प्रति उनके मन में जो डर और संकोच का भाव था, वो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहा था और वो स्वयं को आज़ाद अनुभव कर रहे थे। इसीलिए और ज़्यादा पतंगबाजी और मौज मस्ती का जो समय था उनका, वो और ज़्यादा बढ़ गया था। आगे जो हमारा प्रश्न है, बड़े भाई साहब दिमाग को आराम देने के लिए क्या करते थे? देखिए, इस कहानी के आधार पर हम कह सकते हैं कि बड़े भाई साहब दिमाग को आराम देने के लिए कभी तो किताबों के हाशियों पर चिड़ियों, कुत्तों, बिल्लियों आदि की तस्वीरें बनाते, कभी एक ही शब्द कई बार लिखते तो कभी बेमेल शब्द लिखते, कभी सुंदर लिखी लिखाई में शेर लिखते। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, सुंदर लिखाई में यानी यानी सुंदर राइटिंग में शेर लिखते थे। तो इस तरह से वो क्या करते थे, अपने दिमाग को आराम देते थे। लेकिन इन सब बातों से हमें ये भी पता चलता है कि पढ़ने लिखने में इनका भी मन अधिक नहीं रमता था। उसके बाद जो हमारा प्रश्न है, छोटे भाई ने अपनी पढ़ाई का टाइम टेबल बनाते समय क्या क्या सोचा और फिर उसका पालन क्यों नहीं कर पाया? देखिए, छोटे भाई ने अपनी पढ़ाई के लिए एक टाइम टेबल बनाया, जिसमें खेलने का उन्होंने कोई समय नहीं रखा था। रात 11 बजे तक हर विषय का कार्यक्रम बनाया गया, परंतु पढ़ाई करते समय खेल के मैदान, उसकी हरियाली, हवा के हल्के हल्के झोंके, फुटबॉल की उछल कूद, कबड्डी, वॉलीबॉल की तेज़ी, सब चीज़ें उसे अपनी ओर खींचती और वह टाइम टेबल का पालन इसीलिए नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उन्होंने इसमें अपनी पसंद का कुछ भी नहीं डाला। उन्होंने टाइम टेबल में केवल और केवल पढ़ाई का समय ही निश्चित किया था। खेलने कूदने का उसमें कोई समय नहीं डाला। केवल थोड़ी सी देर का समय जो हॉस्टल के बाहर जगह थी उसमें घूमने का रखा था। लेकिन एक शरारती बालक के लिए ये सब संभव नहीं था। इतनी पाबंदियों में रहकर टाइम टेबल का पालन करके पढ़ाई करना संभव नहीं था। इसीलिए क्योंकि टाइम टेबल उनकी इच्छा के अनुसार नहीं था, बल्कि वो चीज़ें उन्होंने शामिल करी थी जो उनके स्वभाव में ही नहीं थी। यही कारण था कि वो टाइम टेबल का पालन नहीं कर पाए। आज के लिए इतना ही, बाकी के प्रश्न हम अगली वीडियो में करेंगे। तो इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।